आज के ताइम में जो अभी क्रोना का टाइम चल रहा है इस ताइम में बच्चों को कौन सा खिलोने लेकर दें जो घर में पैड़कर आम से खेल सकें और बाहर जैसा अनद्ध थोड़ा सा ले सकें जैसे आज मैं वो प्रड़क्ट लेकर आया हूं तो जो बच्चों को बाहर जाने से रोकेंगे और घर में ही रहकर बाहर जैसा थोड़ा सा इंजो आई खिल सकते हैं पहला यह गोड़ा है जो मैंने ओलने मंगवाया था और ऐसे इसके टायर आपको खुड लगाने पड़ेंगे अब आपको जैसे में जैसे घोड़ा पूरा ऐसे आएगा बस इसके जो जो यह वाले पूरा पोर्शन या लोड ब्लू वाला आएगा अलग से वह यह आएगा बस यहां पर एक नट यहां पर वो एक पेज जहां पर चार पेज दियोंगे बस इसको इसी को लगाना है और कुछ करने की जोड़नी आपका गोड़ा ट्यार रहेगा अगर आपका ज्यादा शोटा बचा है तो इसको अभी मतले लगाए है वो ऐसे ही अप डाउन अप डाउन करके रामसे जोला ले सकता है अप डाउन अप डाउन करके जोला ले सकता है एक जे हो गया और यह वन बाई टू है मतलब इसका एक और इस्त्माल हो सकता है आप देख रहे हो कि हम बोल लगे हुए है इसको आपको नहीं बस यह पूरा फिट आएगा बस यही तैल लगाने पड़ेंगे आपको यह लिए और यह साथ में लगा हुआ बस इसको यहां से है पर ले आपने फिट करना है नाटल लगाना और बाद में यह श्टिक कर लगा तायर दोनों नीचे करके बचा चला भी सकता है रामजे वो जो इसके प्लास्टिक की क्वाल्टी है न वो बहुत ही बहुत ही अच्छी है इतना अच्छा है प्रटक्ट है जै और मैं आपको तो क्मेंट कर सकता हूँ पूरा गूड़ डेप्टक्ट कि आप ले सकते हो और बै बच्छा आपका बेबी शोटा है तो अब डाउन करके ले सकता है और बड़ा हो गया पैर उसके नीचे लगते है उसको चला भी सकता है चला के घर में घुम सकता है वो एक यह बैनिफिट है इसका और जो इसका मैंने जहां से भी लिया है न इसको तो उसका मैंने लिंक को ही नट बोर्ड लगाने पड़ेंगे बाकी सब कुछ फिट होगा ऐसा नहीं कि यह टायर अलग आएगा यह अलग आएका नीचे यह लो वाला जो टायर के साथ रोड वो ऐसा कुछ नहीं है यह यह लो टायर है वो फिक्स है बस इसको यहां से यहां से स्टिकर उन्होंने अलग दी होंगे इसको निकालेंगे तो यहां पर होल आप यहां पर आप देख सकते हो यहां पर बस और नट बोर्ड लगेगा बस सिंपल सा है और आपका उसी रडी हो जाएगा बच्चा उसी टाइम खेल सकता है ठीक है और दूसर अप्टक्त आपको भी दिखाता हूं मै और यह दोस्तों दूसर अप्टक्त है जिसको स्लाइड बोलते हैं यह भी बहुत अच्छा अप्टक्त है और इसका भी दिस्क्रिप्शन में नेचे दे दूगा और मुझे कई पुछेंगे हां भी यह कितने साल तक धाई साल के मैंने मेरा बेबी था मैंने मगवाया है और वो खेल रहा है ठीक है जी और दिस्क्रिप्शन में में लिंक दे दूगा वहां पर लिखा ही होगा कि कितने साल कितने साल तक बचा ले सकता है और इसका तो नट बोर्ट कुछ नहीं लगा ना और इसका यह भी पेनिफिट है कि आप बोलोगी हां भी आपकी स्पेस घर में कम हैं फ्लैट में रहते हैं यह है ठीक है हो होती है वो स्पेस को यह कवर कर देगा जब बेबी ने स्लाइल लेनी है तो इसको खोल दीजे और जब नहीं लेनी यह देखी जिए यहां से इसको उपर करके बंद कर सकते हैं मैं अभी आपको दिखाता हू ऐसे आप इसको फोल्ड करके नीचे किसी भी जगा में रख सकते हैं यह देखीजिए यह फोल्ड होके नीचे से उपर आगा है ऐसे फोल्ड हो जाएगा और एक और बात इसका भी प्लास्टिक बहुत अच्छा है मंटीर बहुत ही अच्छा यूस किया हुए है वह आप इस इसको मैं पहले स्लाइड सीदी कर दों फिर आपको बताता हूं पहले मैं आपको यह चीज़ बतातु हूं इसमें कोई नेट बोल नी लगेगा ठीक है जी वह सीदही बस अटाइच्मेंट ऐसे सीदी लगानी है और यह ऐसे लगानी है जिस्टिकल लगाना है ना आपने जो गलती याममत धुराना पहले है ना फिर इसको स्लाइड को लागा लोगे ना जो यह वाला हूलiğ लोगा न यह वाला हूझ जो इस टिककर का जो섯 प्रस निकले हैं ना उसको इस होल कि जितना काड लेंआ और अंधर बनर लगा YOUT लेका ना नहीं लगा ओए तो वो इस प् सब्सक्राइब जब आप इसको बंद करोगे ऐसा हो जाएगा जैसे जी मेरा बाट चुका है कि यह गलती मत करना तब ही मैं आपको पहले ही बिता रहा हूं वह यह इस्टिकर लगेंगे आपके यह वाली स्टार वाली स्टिकर आएंगे एक दो ती 14 चार एदर थीक है जी हम पर पकड llegó से यहां से पकडनी माला हो गए होका यह होगी यह होगी सीरियां को इसम्नि हो जाएगी यह हो जाएंगे और दृक्त के उपर एपल हाट यह चीज़े बनी हुई है रिजाइन बने हुई है यहां पर भी सेम ऐसा ही है ठीक है जी और पकरने के लिए बहुत अच्छा दिया हुगा यहां पर और अच्छा पुटक्ट है स्लाइड और जगा भी नहीं खेड़ेगा वह एक वो गोड़ा यह दोनों पुटक्ट है जो बच्छा राम से खेलेगा और आपके पैसे वसूल रहेंगे और बच्छा भी अंदर ही रहेगा घर के और इंज्वाई करेगा यह होगा स्लाइड रामसा आप इसको फोल करके रख सकते हो और जे घोड़ा हो गया इसको चला सकता है बच्छा बेबी चला सकता है और अप डाउन अप डाउन अगर नहीं चलाना तो ले सकता है जूला वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला अऩर मत भूला